आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav का स्वदेश लौटना हो गया है। वो बिहार कब लौटेंगे, इसको लेकर के बिहार की राजनीति में चर्चाएं तेज हो गई हैं, क्योंकि किडनी ट्रांसप्लांट के बाद आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav अपनी बेटी rohini acharya के सिंगापुर वाले घर पर आराम कर रहे थे, डॉक्टरों की निगरानी में थे। और अब देखिए, कल ही tejashwi yadav lalu prasad yadav से मुलाकात करने दिल्ली पहुंचे हुए हैं और दिल्ली से जो तस्वीरें निकल के आई है कि lalu prasad yadav काले चश्मे में tejashwi yadav के साथ साथ अपनी पत्नी राबड़ी देवी और बड़ी बेटी मीसा भारती के साथ नजर आ रहे हैं। काले चश्मे में और हवाई चप्पल पहने lalu prasad yadav को देखने और उनके चाहने वालों की दिल्ली स्थित आवास पर लाइन लग गई है, क्योंकि lalu prasad yadav करीब करीब तीन महीने के बाद lalu prasad yadav स्वदेश लौटे हैं और स्वदेश लौटने के साथ ही साथ उनका कुशल क्षेम जानने के लिए उनके तमाम कार्यकर्ता और चाहने वाले दिल्ली स्थित आवास पर लाइन लगा रहे हैं मिलने के लिए। हालांकि परिवार वालों का कहना है कि lalu prasad yadav अभी भी डॉक्टरों की निगरानी में हैं, उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। बिहार कब लौटेंगे, पटना कब आएंगे, ये एक बड़ा प्रश्न उठ रहा है, क्योंकि tejashwi yadav अब 2024 की तैयारी और 25 की तैयारी में जुट गए हैं और Purniya में 25 फरवरी को tejashwi yadav और नीतीश कुमार का संयुक्त एक रैली होने वाला है और इसकी तैयारी महागठबंधन के तरफ से शुरू कर दी गई है। और इसी को देखते हुए tejashwi yadav मास्टर प्लान बनाने के लिए पिताजी से मिलने और उनके स्वास्थ्य का हालचाल लेने के लिए दिल्ली पहुंच गए हैं। सब काम को छोड़ के tejashwi yadav सीधे दिल्ली रवाना हो जाते हैं और पिता से मुलाकात करते हैं। पिता से मुलाकात के बाद इसकी जानकारी अपने ट्विटर आईडी से देते हैं और उनके जो चाहने वाले हैं, यानी कि lalu prasad yadav के जो चाहने वाले हैं, वो lalu prasad yadav को काले चश्मे और हवाई चप्पल में स्वस्थ देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश और गदगद हो जाते हैं। आपको बताएं कि खबर ये भी है कि Purniya में जो 25 फरवरी को महारैली, एक तरीके से कह ले कि शक्ति प्रदर्शन जिस तरीके से होगा, उसमें lalu prasad yadav की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में वो जुड़े रहेंगे। इसके पहले भी lalu prasad yadav बिहार की राजनीति में, जब वो दिल्ली में थे, जब जेल से वो बाहर निकले थे, तो बिहार की राजनीति का जायजा ले रहे थे और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जब बिहार में महागठबंधन की सरकार नहीं बनी थी, तब हर सभा में lalu prasad yadav वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़ते थे, लोगों से बातचीत करते थे। किडनी ट्रांसप्लांट होने के बाद lalu prasad yadav अब बिहार की राजनीति में धीरे-धीरे एक्टिव होते हुए नजर आ रहे हैं।
और Purniya में जो महारैली होने वाला है उसमें वो संबोधन भी करेंगे। उनके जो तमाम चाहने वाले इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि lalu prasad yadav का भाषण सुने, उनके आवाज़ को सुनने के लिए उनके चाहने वाले कार्यकर्ता कहीं ना कहीं तैयारी जो है वो कर रहे हैं। Purniya में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के साथ tejashwi yadav, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ महागठबंधन के कई दिग्गज और वरिष्ठ नेता मंत्री भी मौजूद रहने वाले हैं। और उसी दिन अमित शाह का भी शक्ति प्रदर्शन बिहार की धरती से होने जा रहा है। क्या कुछ होगा 25 फरवरी को, ये बिहार के राजनीति में एक अहम दिन माना जा रहा है। तमाम खबरें हम आपको लगातार देते रहेंगे, आप जुड़े रहिए The Bihar Top के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।